हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज का हमारा जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है Capgemini Prepration Last Hour, ये आखिरी कुछ जो घंटे हैं इसमें हम किस तरीके से अपनी तैयारी को करें कि कल अगर हमारे पास क्वेश्चन ट्विस्ट होके भी आ जाए तो हम उस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। तो मैं ऐसे ही कुछ क्वेश्चन लेके आया हूं, बिलीव करिए अगर आपने इसको बहुत ध्यान से देखा तो आपको बहुत ही आसानी से क्वेश्चन सॉल्व करने को मिलेगा। तो let's start, और कुछ मैं आपको फंडेज क्लियर करूंगा। तो let's start, मैं फिर पीपीटी अपनी आ, को स्टार्ट करता हूं, पीपीटी को, Capgemini Prepration Last Hour. सबसे पहला पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? पहला क्वेश्चन कह रहा है कि आपको आउटपुट बताना है और यहां पे चार ऑप्शंस दिए हैं, तो कैसे इसका आउटपुट निकलेगा? तो इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर है 0120। अब जो 0120 आया वो कैसे आया, जल्दी से चलते हैं। देखो सबसे पहले मेन में आओ, क्या कॉल हो रहा है? फंक्शन 3 कॉल हो रहा है। तो जब फंक्शन 3 कॉल हो रहा है तो यहां पे वैल्यू क्या पास हो जाएगी? 3 पास हो जाएगी। क्लियर? अब ये तीन पार्ट में टूटेगा। क्या 3 0 से बड़ा? हाँ 0 से बड़ा है, तो ये फंक्शन तीन पार्ट में टूटेगा। तो मैं फंक्शन को मैं एफ से लिख दे रहा हूं, तो that is ये क्या हो जाएगा, एफ थ्री जो हमने कॉल किया था वो तीन पार्ट में टूट गया। वो तीन पार्ट में लिख दे रहा हूं जल्दी जल्दी। एक हो गया एफ टू हो गया, क्योंकि यहां पे जब वैल्यू गई तो एक कम हो गई। फिर प्रिंट टू, प्रिंट को मैं पी लिख दे रहा हूं, प्रिंट टू होगा, और फिर एफ क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। क्लियर? तो ऐसे इस तरीके से फंक्शन कॉल होगा। लेकिन आपको पता है क्योंकि रिकर्जन है तो सबसे पहले सबसे पहला फंक्शन कॉल होगा, तो सबसे पहले सबसे पहला फंक्शन कॉल होगा ये वाला। अब जब सबसे पहले सबसे पहला फंक्शन कॉल होगा तो अब वैल्यू क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। क्या टू जीरो से बड़ा है? हाँ बड़ा है। फिर से वो तीन पार्ट में टूट जाएगा, that is F one print one and F zero, ये हो जाएगा। क्लियर? अब ये जो फंक्शन है फिर से, फिर से तीन पार्ट में टूट जाएगा। मैं इसको फिर से तीन पार्ट में तोड़ दे रहा हूं, ठीक है, क्योंकि सबसे पहले एफ वन कॉल होगा तो अब वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। अब जो वैल्यू वन जीरो हाँ बढ़ा है तो अब ये तीन पार्ट में टूट जाएगा, that is F zero print वही वाली वैल्यू जो वैल्यू हो चुकी है जीरो हो चुकी है, अब जीरो, और एफ क्या हो जाएगा, माइनस वन। क्लियर? अब क्या होगा, सबसे पहले ये वाला फंक्शन कॉल होगा। तो जब वैल्यू जीरो होगी, आप मुझे बताओ जीरो जीरो से बड़ा नहीं होता, कंडीशन क्या हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी। तो अब वो इसके अंदर जाएगा ही नहीं। तो जैसे ही एफ की वैल्यू जीरो होगी तो क्या काम होगा, कुछ भी नहीं। तो पहला काम खत्म, अब नेक्स्ट काम पे जाएगा। नेक्स्ट काम में क्या करना है, प्रिंट करना है। तो सबसे पहली वैल्यू क्या प्रिंट करेगा, जीरो। क्लियर? अब थर्ड काम क्या है, इसको F minus one print, F minus one को कॉल करना है। तो अब वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस वन कॉल होगी। क्या माइनस वन जीरो से बड़ा होता है? नहीं। फिर से कंडीशन क्या होगी, फॉल्स हो गई। तो ये काम क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा। तो ये तीनों काम हो गए। हाँ जी, तीनों काम हो गए। अब वापस जाएगा, बैक ट्रैक करेगा। ये किसके तीनों काम थे, इसके एफ वन के, तो मतलब एफ वन पूरा हो गया। अब क्या बचा, पी वन बचा, प्रिंट वन, तो वन प्रिंट हो जाएगा। अब कौन सा काम होगा, ये पास होगा, तो फिर से जीरो पास होगा, जीरो कॉल होगा, जीरो जीरो से बड़ा नहीं होता, कंडीशन फिर से फॉल हो गई तो फॉल्स हो गई, तो कुछ भी नहीं होगा। अब क्या होगा, ये, ये तीनों काम हो गए। हाँ जी, ये तीनों काम हो गए। अब क्या कॉल होना है, F two, F two already हो चुका है, इसके सारे काम हो चुके हैं। अब क्या होगा, पी टू कॉल होगा, तो पी टू मतलब प्रिंट टू कॉल, तो जीरो वन टू प्रिंट हो गया। अब क्या होगा, ये वाला फंक्शन कॉल होगा, तो वैल्यू कितनी हो गई, वन, तो अब जीरो से हो गई वन। क्या वन जीरो से बड़ा? हाँ बड़ा। अब कंडीशन क्या हो गई, ट्रू हो गई, तो फिर से तीन पार्ट में टूट जाएगा। तो अब मैं इसको फिर से तीन पार्ट में तोड़ दे रहा हूं।
एक हो जाएगा एफ़ ज़ीरो, एक हो जाएगा प्रिंट ज़ीरो और एक हो जाएगा एफ़ माइनस वन। अभी अभी हमने यहाँ पे देखा, यहाँ पे F zero F minus one ये कुछ नहीं होता, कुछ भी नहीं करेगा। जब वैल्यू जाएगी कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। इसके बाद क्या होगा, प्रिंट ज़ीरो तो ज़ीरो प्रिंट हो जाएगा और एफ़ माइनस वन भी कुछ नहीं करेगा। तो फाइनली आपको जो आंसर मिल गया वो क्या मिल गया, zero one two zero. Clear? तो इस तरीके का कोई क्वेश्चन आए, रिकर्जन कैसे सॉल्व करते हैं ये आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आपको बताना है आउटपुट क्या होगा। ये भी रिकर्जन का क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा। तो अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, देखो बहुत प्यार से हम क्या कर रहे हैं, मेन के अंदर जाएँगे, एफ ट्वेंटी वन कॉल हो रहा है। तो सबसे पहले क्या कॉल हो रहा है, फंक्शन, इसको मैं एफ लिखता हूं, 20 और 1 कॉल हो रहा है। तो जब एफ ट्वेंटी वन कॉल होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगी वैल्यू 20 और यहाँ पे क्या हो जाएगी 1, ठीक है। अब वो जाएगा चेक करेगा क्या एन की वैल्यू 0 है, नहीं, एन की वैल्यू तो 20 है। एल्स में जाएगा क्या एन मॉडुलो 2, ध्यान से देखो, if N modulo 2, ये रॉन्ग नहीं है, बिल्कुल करेक्ट है। 20 मॉडुलो 2 कितना हो गया, 20 मॉडुलो 2 हो गया 0। भाई 20 को जब 2 से मॉड लोगे तो रिमाइंडर 0 बचेगा, और इफ के अंदर 0 मतलब फॉल्स, तो कंडीशन फॉल्स हो गई, तो कहां जाएगा, इस एल्स में जाएगा। तो ना if true हुआ ना एल्स ट्रू हुआ, यहां पे जाएगा और अब ये फंक्शन कॉल होगा। तो इसके बाद मैं यहां लिख दे रहा हूं क्या फंक्शन कॉल होगा, F n by two twenty by two that is ten, two into k, k की वैल्यू कितनी है 1, तो two into one, two into one कितना हो गया 2 माइनस के, के की वैल्यू कितनी है तो 1। अभी देख लो आप, अब क्या होगा, एफ टेन टू कॉल होगा, तो अब यहां पे नई वैल्यू कॉल होगी 10 और 2, 10 कॉल होगा और 2 कॉल होगा। क्या एन जीरो है, नहीं, एन की वैल्यू तो 10 है। फिर क्या एन मॉडुलो 2, एन क्या है 10, 10 मॉडुलो 2 कितना हो गया 0, फिर से कंडीशन क्या हो गई फॉल्स हो गई, तो फिर से एल्स ये वाला कॉल होगा। तो इस फंक्शन ने फिर से इसको कॉल किया एफ, यहां पे 10 बाई 2 कितना हो जाएगा 5, क्लियर। यहां पे 2 इंटू के, के की वैल्यू अब कितनी है 2 है, तो 2 इंटू 2 कितना हो गया 4 माइनस के की वैल्यू that is 2। अब फिर से ये फंक्शन कॉल हो रहा है, अब वैल्यू क्या है 5 और 4, तो अब मैं चेंज कर दे रहा हूं, अब वैल्यू हो गई 5 और वैल्यू हो गई 4, ये है 5। चलो जी, क्या एन जीरो नहीं, एन जीरो नहीं है। क्या 5 मॉडुलो 2, 5 को जब 2 से मॉड लोगे तो रिमाइंडर बचेगा 1, 1 मतलब ट्रू। अब कंडीशन ट्रू हो गई तो कौन सा फंक्शन एग्जीक्यूट होगा, ये वाला, तो ये रिटर्न होगा, रिटर्न मैं नहीं लिख रहा हूं अभी। एफ फाइव बाई टू कितना होगा 2, इंटीजर वैल्यू that, और 2 इंटू के, के की वैल्यू कितनी है 4, 4 है, तो 2 इंटू 4 कितना हो गया 8 प्लस के, तो प्लस 4, के की वैल्यू कितनी है 4। अब कौन सा फंक्शन कॉल होगा, एफ टू एट कॉल होगा, तो यहां वैल्यू कितनी हो गई 2 और यहां वैल्यू हो गई 8। फिर से क्या एन जीरो नहीं, एन जीरो नहीं है, क्या 2 मॉडुलो 2, अब 2 को जब 2 से मॉडल होगे तो रिमाइंडर फिर से 0 आएगा, तो कंडीशन फिर से फॉल्स हो गई, तो अब फिर से ये कॉल होगा that is F two by two is what 1, टू इंटू के, के की वैल्यू कितनी है? आठ, एट, तो सिक्सटीन हो जाएगा। माइनस के, के कितना? आठ, तो आठ हो गया। अब क्या होगा? फिर से ये फंक्शन कॉल होगा, लेकिन अब क्या है, किसके लिए कॉल होगा? वन के लिए और सिक्सटीन के लिए। क्या एन जीरो नहीं? एन जीरो नहीं है। क्या वन मॉडलो टू, अब जब एक को आप दो से रिमाइंडर लोगे तो रिमाइंडर एक ही बचेगा, तो कंडीशन अब ट्रू हो गई, ट्रू हो गई तो ये वाला फंक्शन एग्जीक्यूट करेगा, तो that is F N by two, तो वन को जब टू से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर तो जीरो, डिवीजन, क्वोशेंट तो जीरो ही बचेगा। टू इंटू के, के की वैल्यू कितनी है? सोलह, तो कितना हो गया? थर्टी टू प्लस के, के कितना है आपका? सोलह, तो ये सोलह आ गया। अब क्या होगा? जीरो और थर्टी टू, तो यहाँ पे अब मैं लिख दे रहा हूं क्या कॉल हो रहा है, जीरो और थर्टी टू। क्या एन की वैल्यू जीरो? हाँ अब जीरो, तो कंडीशन ट्रू हो गई, तो ये अब इधर से बेटे जाएगा और इसको क्या रिटर्न करेगा, इस वाले को क्या रिटर्न करेगा, इसको जीरो रिटर्न करेगा। तो अब आप जीरो पे प्लस सिक्सटीन जोड़ोगे तो फाइनल इसका आंसर कितना आएगा, सिक्सटीन ही तो आएगा भाई। जीरो पे आप सिक्सटीन जोड़ोगे, ये किसको रिटर्न करेगा, बैक ट्रैक करेगा, ये किसको रिटर्न करेगा, इसको रिटर्न करेगा, इसने इसको क्या रिटर्न किया, सिक्सटीन, सिक्सटीन में से एट गया तो कितना हो गया, एट हो गया, तो एट आ गया। ये एट किसको रिटर्न होगा, इसको रिटर्न होगा, तो एट प्लस फोर कितना हो गया, एट प्लस फोर हो गया ट्वेल्व, तो ट्वेल्व, अब ये ट्वेल्व किसको रिटर्न होगा, इसको रिटर्न होगा, तो ट्वेल्व माइनस टू कितना हो गया, टेन, तो ये हो गया टेन। ये टेन किसको रिटर्न करेगा, इसको, और टेन माइनस वन कितना हो गया, हो गया आपका नाइन। ये नाइन किसको रिटर्न करेगा, इसको, और इसी फंक्शन से तो कॉल आई थी, तो यहाँ पे नाइन प्रिंट हो जाएगा, तो आंसर क्या आएगा, नाइन, तो आंसर इज नाइन, देख लो आंसर is nine, very good. चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, जल्दी से देखते हैं। अब देखो ये क्वेश्चन देखो, बहुत प्यार से देखो, ये भी एक रिकर्शन का क्वेश्चन है और जल्दी जल्दी कर लेते हैं, ठीक है। क्या है यहाँ पे हमें क्या करना है, what will be the output of the following code considering function की वैल्यू सेवन है, तो यहाँ पे सेवन आएगा, हाँ जी सेवन आएगा। क्या एन जीरो है, नहीं एन जीरो नहीं है, तो फिर से हमें क्या करना है, सबसे पहले एफ सेवन ने कॉल किया है किसको, एफ सेवन एन जीरो नहीं तो N by two, that is F three हो जाएगा, एफ थ्री कॉल होगा। इसी दौरान एक प्रिंट भी होना था, तो क्या प्रिंट होना था, सेवन मॉडुलो टू, और सेवन मॉडुलो टू क्या होता है, सेवन मॉडुलो टू होता है वन, सात को जब दो से रिमाइंडर लोगे तो रिमाइंडर बचेगा वन, तो क्या ये प्रिंट होगा, नहीं ये प्रिंट नहीं होगा, बल्कि पेंडिंग रह जाएगा, ये प्रिंट तो नहीं होगा बल्कि पेंडिंग रह जाएगा। सबसे पहले एफ थ्री कॉल होगा, तो जब एफ थ्री कॉल होगा तो यहाँ पे वैल्यू कितनी हो गई, यहाँ पे वैल्यू हो गई थ्री। क्या एन जीरो नहीं, जीरो नहीं है, तो अब फिर से ये थ्री बाई टू हो जाएगा, तो थ्री बाई टू कितना होता है वन, लेकिन इस समय थ्री मॉडलो टू भी प्रिंट होना था, तो लेकिन प्रिंट होगा नहीं क्योंकि सबसे पहले एफ वन कॉल होगा, तो थ्री मॉडलो टू क्या होगा, वन ही तो होगा, थ्री मॉडलो टू क्या होता है, वन ही बचेगा, लेकिन क्या होगा अभी ये पेंडिंग रह जाएगा, ये अभी प्रिंट नहीं होगा, ये पेंडिंग रह जाएगा, मैं इसे पेंडिंग लिख रहा हूं, लेकिन क्या कॉल होगा, सबसे पहले एफ थ्री कॉल होगा, एफ वन कॉल होगा, तो अब यहाँ पे वैल्यू कितनी हो गई, वन हो गई। क्या एन जीरो है, नहीं जीरो नहीं है, तो F one by two call होगा, तो एफ वन बाई टू क्या होगा मेरे भाई, जीरो तो होगा, जब एक को आप दो से डिवाइड करोगे तो वैल्यू जीरो ही आएगी। लेकिन उसी दौरान एक को दो से मॉड भी लेना था, उसको प्रिंट करना था, तो प्रिंट वन मॉडलो टू कितना होगा, वन, तो प्रिंट वन, लेकिन इस समय ये काम होगा नहीं, ये भी पेंडिंग रह जाएगा, ठीक है। क्या कॉल होगा, एफ जीरो कॉल होगा, एफ जीरो हुआ तो यहाँ पे वैल्यू कितनी हो गई, जीरो हो गई, यहाँ पे वैल्यू कितनी हो गई, क्या एन जीरो, हाँ जीरो, तो रिटर्न कर जाओ, तो ये अब यहाँ से रिटर्न कर जाएगा, ए यहाँ से रिटर्न कर जाएगा, कह रहा कुछ भी मत करो, वापस जाओ।
अब कह रहा है कि बस कुछ ना करो, कुछ कुछ नहीं करना है, तो यहाँ पे कुछ हुआ ही नहीं, तो वापस कहाँ जाएगा, जहाँ पे वो अपनी आखिरी स्टेटमेंट छोड़ के आया था। तो सबसे लेटेस्ट स्टेटमेंट उसने क्या छोड़ी थी, प्रिंट वन। तो सबसे पहले क्या प्रिंट होगा, वन प्रिंट होगा। अब कहां जाएगा, जब से अब उसने दूसरा जो पेंडिंग छोड़ा था, क्या पेंडिंग छोड़ा था, वन प्रिंट वन, वन छोड़ा हुआ था, तो वन प्रिंट करेगा। अब कहां जाएगा, जो उसने पेंडिंग छोड़ा हुआ था, क्या छोड़ा हुआ था, वन छोड़ा हुआ था, तो वन प्रिंट करेगा। अब कहां जाएगा, एफ सेवन के पास जाएगा और एफ सेवन में वैल्यू पास कर देगा। एफ सेवन में क्या पास करेगा, वन वन वन, और वन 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 क्या होता है, एक दो चार, चार दो छह और एक सात, ये किसका है, सेवन is binary, तो right answer is binary representation of seven. Clear? तो देख लो आंसर क्या है, बिल्कुल सही है, the answer is binary representation of seven, बिल्कुल ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलो बहुत बढ़िया। अब आते हैं कुछ एक सिंपल सा क्वेश्चन, कह रहा है कि गिवन एन एरे ए, आपको एक एरे दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, ऑन परफॉर्मिंग इंसर्शन सॉर्ट, अगर आपको इंसर्शन सॉर्ट परफॉर्म करना है on a given array, which of the following option, option represent the correct array just after second iteration. अब सेकंड इटरेशन कैसे होता है, देखो इंसर्शन सॉर्ट में क्या होता है, सबसे पहले वैल्यू लिखो one eight six one nine two, ठीक है जी, चलो बहुत बढ़िया। अब सबसे पहला इटरेशन क्या होता है, पहला इटरेशन क्या होता है, कहां से शुरू होता है, दिस इज इंडेक्स वन मान ले, this is index two array का, this is third index, this is fourth index, this is fifth, this is six, आप जीरो से भी मान सकते हो। तो इंसर्शन सॉर्ट क्या करता है, अपने प्रीवियस वाले से कंपेयर करता है। तो जब इसने अपने प्रीवियस वाले से कंपेयर किया तो इसे पता चला कि हाँ मैं छोटा हूं, तो पहले इटरेशन में क्या होगा, आठ इधर आ जाएगा, ग्यारह इधर आ जाएगा, सिक्स वन नाइन टू, तो अभी एज it is रहेगा। अब सेकेंड इटरेशन में क्या होगा, सिक्स जो है ये कंपेयर होगा किससे, इससे भी कंपेयर होगा, और सिक्स कंपेयर होगा इससे भी कंपेयर होगा, और फाइनली सिक्स को लगा कि मुझे सबसे आगे आना चाहिए, तो आंसर क्या आ जाएगा, सिक्स यहां पे आ जाएगा, आठ शिफ्ट हो जाएगा, ग्यारह शिफ्ट हो जाएगा और वन नाइन टू इधर आ जाएगा। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या बोला है, जस्ट आफ्टर सेकंड इटरेशन, तो सेकंड इटरेशन के बाद ये आंसर आ जाना चाहिए छह आठ ग्यारह एक नौ दो, छह आठ ग्यारह एक नौ दो, सी ऑप्शन सही होना चाहिए। हाँ बिल्कुल सही, सी ऑप्शन सही है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, सी हमारा ऑप्शन सही है। चलो ये बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको बस याद करना है आपको। What will be the best case, average case and worst case complexity of insertion sort. हमेशा याद रखना, बेस्ट केस इंसर्शन सॉर्ट की होती है एन, एवरेज केस होती है एन स्क्वायर और वर्स्ट केस होती है एन स्क्वायर। क्लियर? तो हमेशा याद रखना इंसर्शन सॉर्ट का बेस्ट केस मैं आपको बता रहा हूं एन होता है। क्लियर? क्यों एन होता है और इंसर्शन सॉर्ट का बेस्ट केस कब आता है, जब नंबर ऑलरेडी सॉर्टेड है। मान लो क्वेश्चन ये आ जाए कि इंसर्शन सॉर्ट का बेस्ट केस कब निकल के आएगा, तो बेस्ट केस तब निकल के आएगा जब नंबर ऑलरेडी सॉर्टेड हो, मतलब टू, फाइव, फिफ्टीन, ट्वेंटी फोर और थर्टी सिक्स को आपको सॉर्ट करना है। तो क्या होगा, ये इससे कंपेयर होगा तो कोई चेंज होगा ही नहीं, ये इससे कंपेयर होगा तो भी कोई चेंज नहीं होगा, ये इससे कंपेयर होगा तो, तो भी कोई चेंज नहीं होगा, ये इससे कंपेयर होगा तो भी कोई चेंज नहीं होगा। तो कितने कंपैरिजन हुए, वन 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 वन, तो जितने नंबर है एन माइनस वन कंपैरिजन होंगे, तो एन माइनस वन को आप क्या लिख सकते हो, एन लिख सकते हो। किस केस में, बेस्ट केस में।
अदरवाइज वर्स्ट केस क्या होगा, जब नंबर उल्टे हो तो वर्स्ट केस में तो एन स्क्वायर आएगा ही और एवरेज केस में भी एन स्क्वायर आएगा। तो आपका राइट आंसर ए होना चाहिए। Let's see, हाँ बिल्कुल ठीक है, ए आंसर है। चलो अब देखो, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन लगा था मुझे। अब मुझे बताओ कि बबल सॉर्ट का ये जो क्वेश्चन दिया है इसमें कह रहा है कि बताओ कि कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी। ठीक है, read the below code carefully of the bubble sort and choose the correct option. अच्छा अब देखो जरा ध्यान से, जैसा बबल सॉर्ट में दिखा रहा है कि 10 20 30 40 50, मतलब नंबर ऑलरेडी सॉर्टेड है। नंबर जब ऑलरेडी सॉर्टेड हैं तो क्या होगा, अब देखो सबसे पहले एन निकालो। एन क्या होगा, जितने एलिमेंट है 1 2 3 4 5, वो डिवाइड करो तो 5 ही आएगा, 1 2 3 4 5, तो 5 आ जाएगा। ठीक है, अब इस स्वैप्ड, इस स्वैप्ड की वैल्यू कितनी ले ली अभी 1, एक फ्लैग लिया इस स्वैप्ड नाम का, इसको 1 ले लिया। 0 से शुरू करेंगे, एन माइनस वन तक चलते हैं, ये आपको पता ही है, और इस स्वैप्ड को भी चेक करेंगे। तो आई की वैल्यू कितनी है, आई की वैल्यू अभी कितनी है, zero, zero n minus one, n की वैल्यू कितनी है पांच, पांच माइनस एक कितना हो गया चार, तो ये जीरो से लेके तीन तक चलेगा ना, क्योंकि इससे लेस देन है तो चलेगा। एंड इस स्वैप्ड, और स्वैप्ड की वैल्यू वन है कंडीशन, तो ये भी ट्रू और ये भी ट्रू। अब भाई जीरो जीरो चार से छोटा है, हाँ छोटा है, और इस स्वैप्ड की वैल्यू हाँ वन है, तो क्या करेगा वो नीचे जाएगा, इस स्वैप्ड की वैल्यू को जीरो कर देगा। तो अब इस स्वैप्ड की वैल्यू जो नहीं है, इस स्वैप्ड जो वेरिएबल बनाया था, इस स्वैप्ड मैं लिख दे रहा हूं, इस स्वैप्ड की वैल्यू को जीरो कर देगा। अब j is equal to zero से चलेगा और j less than n minus i, i की वैल्यू अभी कितनी है मेरे बच्चे, जीरो, तो n, n कितना था चार, चार माइनस जीरो, तो चार माइनस जीरो हो गया चार माइनस वन कितना हो गया तीन तक, तो ये तीन तक चलेगा। और ये क्या करेगा, एरे जीरो को एरे वन से कंपेयर करेगा, एरे जीरो को एरे वन से, एरे वन को एरे टू से, एरे टू को एरे थ्री से और एरे थ्री को एरे फोर से। तो जब भी ये कंपेयर करता जाएगा तो यार ये देखेगा कि कहीं पर भी ये कंडीशन ट्रू नहीं होगी। देखो कैसे नहीं होगी, क्या ए जीरो ए वन से बड़ा है ना, ए जीरो ए वन से बड़ा नहीं है। अब जे की वैल्यू बढ़ जाएगी। क्या ए वन ए टू से बड़ा है? नहीं, ए वन ए टू से बड़ा भी नहीं, तब भी अंदर नहीं जाएगा। क्या ए टू ए थ्री से बड़ा है? नहीं, ए टू ए थ्री से बड़ा नहीं। क्या ए थ्री ए फोर से बड़ा है? ना, ए थ्री ए फोर से बड़ा है। तो किसी भी कंडीशन में वो अंदर नहीं जा पाया। तो जब वो अंदर नहीं जा पाया तो इस स्वैप्ड की वैल्यू क्या रही, जीरो ही रही। इस स्वैप्ड की वैल्यू क्या रही, जीरो ही रही ना, क्योंकि इस स्वैप्ड की वैल्यू तो चेंज हो ही नहीं। अच्छा, अब क्या होगा, वो बाहर निकलेगा, आई की वैल्यू को बढ़ाएगा, तो प्लस प्लस आई, आई की वैल्यू जीरो से कितनी हो गई, आई की वैल्यू हो गई वन। क्या वन फोर से छोटा है? हाँ, वन फोर से छोटा है। क्या इस स्वैप्ड, तो इस स्वैप्ड तो इस बार क्या था, जीरो था। तो एंड गेट है ना, एक कंडीशन हो गई ट्रू और एक क्या हो गई फॉल्स, एक हो गई ट्रू, एक हो गई फॉल्स, कंडीशन हो गई फॉल्स, मतलब लूप से बाहर, ये बाहर आ गया। तो अब बताओ कॉम्प्लेक्सिटी क्या है, कितनी बार लूप चला, सिर्फ एक बार लूप चला। कौन सा लूप चला, ये वाला चला, एक बार लूप चला। कितनी बार चला, एन माइनस वन टाइम्स चला। तो टोटल कितनी बार चला, एन माइनस वन को क्या लिखते हैं, एन ही लिखते हैं। तो इस केस में बबल सॉर्ट की कॉम्प्लेक्सिटी कितनी आनी चाहिए, एन आनी चाहिए। क्यों? तो अब हमेशा याद रखना, इंसर्शन सॉर्ट की भी बेस्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी एन होती है और बबल सॉर्ट की भी बेस्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी एन होती है, अदरवाइज सारी एन स्क्वायर होती है। मतलब अगर मैं बबल सॉर्ट की बात करूं तो बबल सॉर्ट की बात करूं तो बबल सॉर्ट की अगर मैं लिखूं बेस्ट केस एवरेज केस और वर्स्ट केस, तो ये होती है एन, ये होती है एन स्क्वायर और ये होती है एन स्क्वायर। और बेस्ट केस तो अभी मैंने आपको दिखा दिया, और बेस्ट केस कब आता है, फिर वही अगर नंबर सॉर्टेड है तो हमारा बेस्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी आता है। क्लियर? तो आंसर देख लो, देखा आंसर एन आ रहा है। चलो गुड, आगे बढ़ते हैं। तो, uh, what will be the best case, average case and worst case complexity of bubble sort? ये शायद क्वेश्चन रिपीट हो गया, हाँ ठीक है, अभी अभी हम, आ, नहीं रिपीट क्या हुआ, अभी मैंने आपको बताया ही है, तो ये है आंसर। तो यही आंसर है। क्या है, बेस्ट केस होती है एन, बाकी होती है एन स्क्वायर। क्लियर? तो ये देखो आंसर यही है, इसको बस दिमाग में बैठा लो। अच्छा यहां पे मैं देखूं सिलेक्शन सॉर्ट दिया क्या मैंने, नहीं दिया। सिलेक्शन सॉर्ट याद कर लो, लेकिन सिलेक्शन सॉर्ट एक ऐसा सॉर्ट है, सिलेक्शन सॉर्ट एक ऐसा सॉर्ट है, अगर जिसकी बेस्ट केस, एवरेज केस और वर्स्ट केस की बात करूं तो ये सारी एन स्क्वायर होती है। ठीक है, सारी एन स्क्वायर होती है। तो हमेशा याद रखना बबल और इंसर्शन, इसका अगर best case, worst case, average case की बात करूं तो ये होती है एन, ये होती है एन और ये होती है एन स्क्वायर, ये होती है एन स्क्वायर, ये भी होती है एन स्क्वायर, ये भी होती है एन स्क्वायर। लेकिन अगर सिलेक्शन सॉर्ट की बात करूं तो सारे ही केस की क्या होती है, एन स्क्वायर होती है। क्लियर, याद रखना। चलो आगे बढ़ते हैं। हीप सॉर्ट वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। Heap sort, what is the worst case and average case complexity of heap sort? हमेशा याद रखना हीप सॉर्ट में वर्स्ट और एवरेज दोनों सेम होती है। तो ये होती है order of n log n. कभी आप चैनल विजिट करना मेरा तो मैं आपको एक एक चीज बहुत अच्छी तरीके से समझाई हुई है मैंने, लेकिन फॉर अ टाइमिंग आज हमारे पास टाइम नहीं है तो आगे बढ़ते हैं। चलो ये बड़ा शान-, शानदार क्वेश्चन है, देखो कितना प्यारा क्वेश्चन है। कह रहा है what is the height of E, कह रहा है what is the height of E, depth of E, height of tree and total number of level, क्या क्या होंगे। चलो हाइट ऑफ ट्री क्या होता है, किसी भी नोड की हाइट क्या होती है, उस नोड से, किसी भी नोड की हाइट क्या होती है, याद रखना आज के बाद, किसी भी नोड की हाइट क्या होती है, उस नोड से मैक्सिमम नीचे कितना जा सकते हैं किसी भी लीफ तक, ठीक है। एक तो यहां तक जा सकते हैं के तक, एक जे तक जा सकते हैं, तो मैक्सिमम कहां तक जा सकते हैं, जे तक जा सकते हैं। तो इस, इस समय कितने पाथ आए, कितनी एजेस आई, एक एज, दो एज, तीन एज, तो पहला आंसर तो भैया थ्री हो गया। तो हाइट ऑफ ई यहां पे लिख लिया मैंने, पहला तो आंसर तीन हो गया। अब डेप्थ ऑफ ई क्या होगा, डेप्थ क्या होता है, रूट से लेते हैं, हमेशा याद रखना, डेप्थ लेते हैं रूट से। तो रूट क्या है, ए है। अब ए से ई तक पहुंचने का कितना रास्ता है, एक रास्ता ये, एक रास्ता ये, तो डेप्थ ऑफ ई कितना हो गया, टू हो गया। क्लियर? तो तीन और दो, तीन और दो, तीन और दो, मतलब ये दोनों आंसर में से एक आंसर होना चाहिए, इन दोनों में से भी एक आंसर होना चाहिए, ये तो गलत हो गया, ये तो गलत हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं। Height of tree, height of tree क्या होती है, रूट की जो हाइट होती है। अब रूट भी क्या एक नोड है, रूट क्या हमारी ए है। अब ए से आप मैक्सिमम कहां जा सकते हो, तो आपको पता है ना, ए से मैक्सिमम आप जे तक जा सकते हो। इस, इस दौरान कितने रास्ते आए, कितनी एजेस आई, एक, दो, तीन, चार, पांच। तो root of A height, root की हाइट कितनी हो गई, पांच। तो जो रूट की हाइट होती है वही ट्री की हाइट होती है, तो that is पांच। क्लियर? तो ये आंसर आपको पहले ही मिल गया, तो ये गलत हो गया, तो ये मिल गया। और उसके बाद क्या है जी, उसके बाद क्या है, टोटल नंबर ऑफ लेवल। तो लेवल कहां से स्टार्ट होता है, जीरो से। तो जीरो लेवल, ये लेवल वन लेवल है, ये लेवल टू लेवल है, और उसके बाद ये वाला लेवल थ्री लेवल है, ये वाला लेवल फोर लेवल है और ये वाला लेवल फाइव लेवल है। तो ज़ीरो से लेकर पाँच कितने लेवल हो गए? छह लेवल हो गए तो ये छह लेवल तो ये हो गया आंसर छह। तो आंसर आना चाहिए three two five six, three two five six. Three two five six, बिल्कुल ठीक है, मैंने आंसर देखा भी नहीं है, three two five six answer आ रहा है, बिल्कुल ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलो ये देखो कितना शानदार क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन से मैं आपको कई क्वेश्चन कराने वाला हूँ। देखो कह रहा है कंसीडर अ बाइनरी ट्री, एक बाइनरी ट्री ले लो जिसमें तिरसठ सिक्सटी थ्री नोड्स हैं। Calculate the difference between maximum and minimum height. चलो तो अब पहले ये सब करने से पहले मैं आपको एक चीज समझा देता हूँ, देखो समझ लो पहले। सबसे पहले क्या होता है, अगर आपको नंबर ऑफ नोड्स अगर आपको नंबर ऑफ नोड्स निकालने हैं तो नंबर ऑफ नोड्स निकालने का फॉर्मूला होता है टू की power h plus one minus one, ठीक है। ये होता है कंप्लीट बाइनरी ट्री के लिए, ये होता है कंप्लीट बाइनरी ट्री के लिए, क्लियर, कंप्लीट बाइनरी ट्री के लिए हो गया। चलो अब अगर मैंने बोला मेरी ट्री है जिसकी हाइट है, मेरी ट्री है जिसकी हाइट है, आ, मेरी ट्री है जिसकी हाइट है दो, तो नंबर ऑफ नोड्स कितने होंगे, तो n is equal to क्या हो जाएगा, टू की power two plus one minus one, तो two is two plus one is three, two की power three eight, eight minus one is equal to seven, तो हमारे कितने नोड्स होंगे, सेवन। क्लियर, ये हमेशा याद रखना। और दूसरा केस, अगर आपको n दिया है, n दिया है और हाइट पूछ रहा है आपसे, तो हाइट is log n, ये हमेशा याद रखना। तो हाइट क्या होगी, लॉग एन होगी। क्लियर, अब इसी के बेसिस में हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। कह रहा है 63 नोड दिए हैं आपको, तो ये कितना दिया है, 63 दिया है। फॉर्मूला क्या होता है, टू की power h plus one minus one, ये माइनस वन उधर आ गया तो क्या होगा, 63 plus one is equal to two की पावर h plus one, तो टू की पावर h plus one हो गया, तो दोनों तरफ लॉग ले लो, तो दोनों तरफ लॉग ले लेंगे तो लॉग टू दोनों तरफ ले लो, तो ये हो गया 64 और ये हो गया लॉग टू, टू की पावर h plus one. अब क्या होगा, 64 को क्या लिख सकते हैं, लॉग टू, 64 को क्या लिख सकते हैं, टू की पावर सिक्स, और ये टू की पावर टू टू सेम है तो h plus one ही बचेगा, तो this will become h plus one ही बचेगा ना, ये तो कैंसिल हो जाएगा तो h plus one ही बचेगा, ठीक है ना, ये तो आपको समझ में आता ही होगा। इंप्लाइज क्या होगा, और टू की पावर सिक्स है तो सिक्स उधर जाएगा, लॉग टू टू कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सिक्स is equal to क्या हो जाएगा, h plus one, implies h is equal to क्या हो जाएगा, फाइव। एच की, एच की वैल्यू क्या हो जाएगी, फाइव। क्लियर, तो एच की वैल्यू हो गई फाइव। तो एक आंसर तो आपका ये निकल के आ गया। ये क्या है, ये मिनिमम हाइट है। ये क्या है, मिनिमम हाइट, ये मिनिमम हाइट है। मैक्सिमम हाइट क्या होती है भाई, 63 नोड है तो मैं 63 नोड्स को ऐसे नहीं अरेंज कर सकता, one two three, right scoot या left scoot, four five six dot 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 63 node ना। अगर 63 नोड है तो एजेस कितनी होंगी, 62। तो मैक्सिमम हाइट कितनी निकल सकती है, मैक्सिमम हाइट किसी भी बाइनरी ट्री की अगर जितनी, देखो हमेशा याद रखना, कह रहा है अगर एक नोड एक बाइनरी ट्री है जिसमें 100 नोड है तो बताओ उसकी मैक्सिमम हाइट कितनी होगी? तो 99 हो सकती है अगर सारी नोड एक लाइन पे खड़ी हो जाए। क्लियर? तो सिक्स, तो 62 मैक्सिमम हाइट हो गई। लेकिन आपको क्वेश्चन में क्या आता है, डिफरेंस बताना है। तो डिफरेंस क्या होगा मैक्सिमम और मिनिमम का? तो 62 है मैक्सिमम और मिनिमम कितना है 5, तो 62 माइनस 5 क्या हो गया 57। तो आंसर इज 57 होना चाहिए। क्लियर? क्लियर? हाँ, तो देखो 57 आ गया। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी आ सकते हैं आपको, तो ये हमेशा याद रखना, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। क्लियर? कि हाइट क्या होगी, अगर नंबर ऑफ नोड्स कितने होंगे, तो ये फॉर्मूला ये याद रखना। तो 57 आ गया। चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहा है what is the value of postfix expression. अब पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन, अब आपको पता है कि ये हम लोग किससे सॉल्व करते हैं, हम लोग ये सॉल्व करते हैं स्टैक से। और स्टैक क्या होता है आपको पता है, स्टैक क्या होता है, स्टैक क्या होता है, LIFO based, last in first out, LIFO, last in first out, last in first out. ठीक है, चलो अब स्टैक बना लो। तो ऐसे लिख लो, 6 आया, 3 आया, 2 आया, 4 आया, प्लस आया, माइनस आया, स्टार आया। ठीक है, अब ये आ, मैं इसको मिटाता हूं, ये थोड़ा सा साफ होना चाहिए था। ओ, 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 ठीक है, चलो मैं थोड़ा सा क्लियर करने की कोशिश करता हूं। ये हो गया आपका, ठीक है। अब यहां पे स्टैक है आपका, ठीक है। तो स्टैक में क्या आएगा, सबसे पहले 6 आएगा, फिर 3 आया तो 6 और 3 हो जाएगा, 3 सबसे ऊपर आ जाएगा। फिर क्या आएगा, 6, 3 और 2 सबसे ऊपर आ जाएगा। स्टैक में ऐसे ही तो होता है ना, तो ये स्टैक है, सबसे पहले 6 आया, फिर 3 आया, फिर 2 आया तो 2 सबसे ऊपर, फिर 4 आया तो फिर 6, 3, 2 और 4 हो गया। फिर प्लस आया तो प्लस क्या होगा, ऊपर के दो एलिमेंट में को निकालो और प्लस लगा दो। तो ऊपर के दो एलिमेंट जब मैंने निकाले और उसमें प्लस लगाया तो 6 और 3 और 6, 2 और 4 में जब प्लस लगाया तो कितना हो गया, 6 हो गया। ठीक है, अब क्या आया, माइनस लगाया। अब जब माइनस लगाया तो अब माइनस आ रहा है तो ऊपर के दो एलिमेंट को निकालो और उसमें माइनस लगाओ, 3 माइनस 6, तो 3 माइनस 6 क्या हो जाएगा, माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री ना भाई। आप क्या लिखोगे, 3 माइनस सिक्स ही तो करोगे, और 3 माइनस सिक्स क्या होगा, माइनस थ्री होगा, तो ये माइनस थ्री आ गया। अब दोनों में मल्टीप्लाई कर दो, कितना हो जाएगा, माइनस एटीन हो जाएगा। तो answer should be minus eighteen. Yes, minus eighteen, good. तो आंसर क्या हो गया, माइनस एटीन। तो ये आपको समझ में आ गया ना, कुछ नहीं, बहुत आसान है ये सवाल। क्लियर करते क्या, मैं आपको फिर बता रहा हूं, करते क्या है, जैसे जैसे एलिमेंट आए उसको लिख लो, और जैसे जैसे नंबर आ रहा है उसे इंसर्ट करते रहो, और जैसे ही कोई ऑपरेटर आ रहा है तो ऑपरेटर कहां लगता है, ऑपरेंट के बीच में ही तो लगता है ना। तो सबसे पहले जब प्लस आया तो 2 और 4 के बीच में प्लस लगाओगे तो क्या आंसर आएगा, 6। फिर माइनस आया और 3 और 6 के बीच में जब माइनस लगाओगे तो माइनस तीन ही आएगा, और मल्टीप्लाई आया तो 6 और माइनस तीन में मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस अट्ठारह तो आएगा। आगे बढ़ता हूं, ठीक है। ये देखो, ये क्वेश्चन देखो, suppose we want to fetch the middle position, suppose we want to fetch the middle position in the link list, this can be done using how many least number of pointers, we do not have to count the total number of nodes. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट। देखो कह रहा है कि एक लिंक लिस्ट है, मैं लिंक लिस्ट बना लेता हूं आपको यहां पे आपको समझाने के लिए, ठीक है, ये जल्दी से बना लेता हूं।
ठीक है, ये ये इसने इसका एड्रेस रखा है, इसने इसका एड्रेस रखा है, इसने इसका एड्रेस रखा है, इसने इसका एड्रेस रखा है और इसने इसका एड्रेस रखा है। कह रहा है कि अगर आपको मिडिल पोजीशन निकालनी है तो आप कैसे निकालोगे, और आपको काउंट नहीं करना, आपको काउंट नहीं करना, ये काम आपको नहीं करना है, बस आपको मिडिल पोजीशन निकालनी, तो कितने पॉइंटर चाहिए होंगे। तो इसको हम क्या बोलते हैं, स्टार्ट बोलते हैं, या कुछ लोग हेड बोल देते हैं ये, ठीक है। तो मैंने दो पॉइंटर, यहाँ में दो पॉइंटर की जरूरत पड़ेगी। कैसे दो पॉइंटर की जरूरत पड़ेगी, ध्यान से देखो। एक मैंने करंट पॉइंटर बनाया जिसमें हेड डाल दिया, और एक मैंने पीटीआर पॉइंटर बनाया, इसमें भी क्या डाल दिया, हेड डाल दिया। लेकिन अब करेंगे क्या हम, हम करेंगे क्या, करंट को दौड़ाएँगे करंट के नेक्स्ट पे, और पीटीआर को दौड़ाएँगे पीटीआर के नेक्स्ट के नेक्स्ट पे। फायदा क्या भाई, फायदा है ये देखो, फायदा क्या है, एक हूँ मैं और एक है मेरा दोस्त, मैं हूँ राहुल, एक मेरा फ्रेंड है अजय, दोनों को क्या है ये डिस्टेंस ट्रेवल करनी है, सेम डिस्टेंस ट्रेवल करनी है, ठीक है। मान लो डिस्टेंस है टेन किलोमीटर की, डिस्टेंस है टेन किलोमीटर की, ठीक है, किलोमीटर डिस्टेंस है टेन किलोमीटर की। भाई साहब की स्पीड है, भाई साहब की स्पीड है कितनी, भाई साहब की स्पीड है फाइव किलोमीटर पर आवर और मेरी स्पीड है टेन किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो एक घंटे में मैं कितने दूर पहुँच जाऊँगा, एक घंटे में मैं पूरा यहाँ पे पहुँच जाऊँगा, और लेकिन एक घंटे में वो कहाँ पहुँचेंगे, जस्ट हाफ में पहुँचेंगे। क्लियर है? तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि जब ये ए वाले भाई अपनी आखिरी लिमिट पे पहुँच चुके होंगे तब मैं कहाँ पहुंचाऊँगा, आधी लिमिट पे पहुंचाऊँगा। तो इसका मतलब कितने पॉइंटर की जरूरत पड़ी, इसके और इसके। तो एक पॉइंटर को तो मैं एक एक करके दौड़ा रहा हूँ और एक पॉइंटर को डबल डबल दौड़ा रहा हूँ। एक पॉइंटर ऐसे दौड़ रहा है, ऐसे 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 ऐसे, और एक पॉइंटर ऐसे दौड़ रहा है, ऐसे, दो दोनों दौड़ कर ऐसे ऐसे दौड़ रहा है। तो इससे क्या होगा कि जब जो फा इस, इसे बोलते हैं फास्ट पॉइंटर, याद रखना, इसे बोलते हैं फास्ट पॉइंटर और इसे बोलते हैं स्लो पॉइंटर। तो दो पॉइंटर होते हैं, एक होता है स्लो पॉइंटर जो एक एक नोड जंप करता है, एक होता है फास्ट पॉइंटर। तो क्वेश्चन में कह रहा है suppose we want to fetch the middle position in the node of the link list, this can be done with using how many, how many least number of pointers. तो दो आंसर आना चाहिए। तो एक फा, एक फास्ट पॉइंटर्स, एक, एक कौन सा पॉइंटर है फास्ट और एक कौन सा पॉइंटर है स्लो। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। तो दो आ गया, क्लियर, गुड। ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। देखो ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे, ये क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है ये देखो। ये क्वेश्चन कह रहा है कि देखो, आ, कह रहा है कि एक लिंक लिस्ट है, what is the output of the following function starting, what is the output of following function for starting point to the first node of the following link list. ठीक है, अब क्या है, एक लिंक लिस्ट है, उसका स्टार्टिंग पॉइंट दिया हुआ है आपको, ये लिंक लिस्ट दी हुई है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये कोड चलाना है और बताना है इसका आउटपुट क्या आएगा। तो मैं आपको समझा देता हूं। देखो सिंपल सी बात है, आपको लिंक लिस्ट क्या दी है, ग्यारह दी है, फिर क्या दिया, बारह दिए हैं, फिर तेरह दिया है, फिर फोर्टीन दिया है और फिर फिफ्टीन दिया है और फिर सिक्सटीन दिया है। क्लियर? सबसे पहले क्या स्टार्ट दिया है, स्टार्ट मतलब ग्यारह का एड्रेस, तो मान लो ग्यारह का एड्रेस दिया आपको, ठीक है। अब मैं ग्यारह का एड्रेस मान लो यहाँ पे ग्यारह का एड्रेस है सौ, इसका एड्रेस है दो सौ, इसका एड्रेस है तीन सौ, इसका एड्रेस है चार सौ, ये है पांच सौ और ये है छह सौ। क्लियर? अब ध्यान से देखो मेरे भाई, कह रहा है क्या स्टार्ट नल है? नहीं, स्टार्ट नल नहीं है, क्योंकि स्टार्ट में तो क्या है हंड्रेड, नल नहीं है, ठीक है। तो क्या करो, प्रिंट करो स्टार्ट का डेटा। तो स्टार्ट के डेटा में ये स्टार्ट था, ये स्टार्ट था, तो स्टार्ट के डेटा को प्रिंट कर दो। तो स्टार्ट का डेटा सबसे पहले मैंने ग्यारह प्रिंट कर दिया, ग्यारह प्रिंट कर दिया। उसके बाद कौन सा फंक्शन कॉल हो रहा है, देखो स्टार्ट का नेक्स्ट का नेक्स्ट हम फिर से कॉल कर रहे हैं, स्टार्ट का नेक्स्ट, तो स्टार्ट का नेक्स्ट का नेक्स्ट क्या हो गया तीन सौ। तो अब हम लोग फिर से फंक्शन कॉल कर रहे हैं, तो अब हम लोग फिर से फंक्शन कॉल कर रहे हैं, ध्यान से देखना, अब हम लोग फिर से फंक्शन कॉल कर रहे हैं, लेकिन क्या देकर, तो सबसे पहले, सबसे पहले मैंने देखो ग्यारह प्रिंट कर दिया। ग्यारह प्रिंट करने के बाद हम एक फंक्शन कॉल कर रहे हैं तीन सौ देकर। क्यों तीन सौ देकर? क्योंकि वो क्या कह रहा है, स्टार्ट का नेक्स्ट का नेक्स्ट, स्टार्ट का नेक्स्ट का नेक्स्ट क्या है तीन सौ। लेकिन इसी दौरान एक काम और करना था, क्या, स्टार्ट के डेटा को प्रिंट करना था, लेकिन वो तो कर नहीं पाएंगे, जैसे अभी मैंने पहला पढ़ा है, क्योंकि सबसे पहले ये कॉल होगा तो हम प्रिंट हमें करना बाकी रह गए, तो ये पेंडिंग रह जाएगा। प्रिंट हमें करना बाकी रह गया स्टार्ट का डेटा, और स्टार्ट का डेटा क्या था ग्यारह, तो ग्यारह प्रिंट करना पेंडिंग रह गया, ये पेंडिंग लिख दे रहा हूं मैं, पेंडिंग, ये पेंडिंग रह गया। तो अब सबसे पहले तीन सौ कॉल होगा, तो अब तीन सौ कॉल हो तो यहां पे क्या हो गया तीन सौ। क्या तीन सौ नल है? नहीं, तीन सौ नल नहीं है, तो प्रिंट करो तीन सौ का डेटा, भाई तीन सौ, अब स्टार्ट तीन सौ हो गया तो तीन सौ का डेटा, तीन सौ का डेटा क्या है तेरह, तो तेरह प्रिंट हो गया, थर्टीन प्रिंट हो गया, थर्टीन देखो प्रिंट हो चुका है, थर्टीन प्रिंट हो गया। और इसी दौरान क्या हुआ, चेक करेगा क्या स्टार्ट का, हाँ थर्टीन प्रिंट हो गया, चेक करेगा क्या स्टार्ट का नेक्स्ट नल है। अब स्टार्ट का नेक्स्ट देखो, स्टार्ट क्या है तीन सौ, और तीन सौ का नेक्स्ट नल है, नहीं तीन सौ का नेक्स्ट नल नहीं है, नल नहीं है, तीन सौ का नेक्स्ट क्या है चार सौ, नल नहीं है। तो फिर क्या करो, फिर से कॉल करो स्टार्ट का नेक्स्ट का नेक्स्ट, तो तीन सौ का नेक्स्ट का नेक्स्ट कितना हो गया पांच सौ। तो अब क्या होगा, एफ पांच सौ कॉल होगा, लेकिन इसी दौरान एक काम और पेंडिंग रह गया था, स्टार्ट का डेटा। स्टार्ट में अभी क्या था तीन सौ, तो तीन सौ का डेटा क्या है, तीन सौ का डेटा प्रिंट करना था तेरह, तो प्रिंट हमें तेरह करना है, ये पेंडिंग रह गया, ये अभी काम पेंडिंग है हमारा, ये पेंडिंग रह गया, ये से हमें किया नहीं है। तो अब एफ पांच सौ कॉल हो गया, एफ पांच सौ कॉल हो गया, तो यहां पे क्या हो गया पांच सौ हो गया। तो फिर से वो आएगा, चेक करेगा क्या पांच सौ नल है, नहीं पांच सौ नल नहीं है, तो पांच सौ नल नहीं है तो नीचे आएगा प्रिंट करेगा पांच सौ का डेटा, वही स्टार्ट में तो पांच सौ, पांच सौ का डेटा कितना है पंद्रह, तो पंद्रह प्रिंट हो चुका है, पंद्रह प्रिंट हो गया। इसी दौरान वो चेक करेगा क्या स्टार्ट पांच सौ का नेक्स्ट नल है, पांच सौ का नेक्स्ट नल नहीं है, वो तो छह सौ है, नहीं नल नहीं है। तो क्या करो, स्टार्ट का नेक्स्ट का नेक्स्ट कॉल करो, तो फन स्टार्ट का पांच सौ का नेक्स्ट का नेक्स्ट क्या है, ये तो नल है ना, तो नल, तो ये क्या कॉल होगा, नल कॉल होगा। लेकिन इसी दौरान एक काम पेंडिंग रह गया, स्टार्ट का डेटा, स्टार्ट क्या है पांच सौ, पांच सौ का डेटा, तो पांच सौ का डेटा क्या है पंद्रह, तो ये प्रिंट पंद्रह अभी बाकी रह गया, ये पेंडिंग रह गया, ये पेंडिंग रह गया। अब सबसे पहले क्या कॉल होगा, फंक्शन नल कॉल होगा, भाई एफ नल कॉल होगा। तो यहां पे क्या आया, नल आ गया, यहां पे नल आ गया।
क्या स्टार्ट नल? हाँ नल है, तो क्या करो, रिटर्न करो। तो क्या रिटर्न करो, रिटर्न कर जाओ। तो वो अब वो रिटर्न करेगा, और रिटर्न करते समय क्या छोड़ाया था, पंद्रह छोड़ाया था। तो क्या क्या प्रिंट हो चुका है वो लिखते जाओ पहले। तो ग्यारह प्रिंट हो चुका था, यहाँ पे तेरह प्रिंट हो चुका था, तेरह लिख लो, और पंद्रह प्रिंट हो चुका था, तो पंद्रह प्रिंट हो गया। अब जब वो पलट रहा है तो क्या प्रिंट करेगा, पंद्रह, तो पंद्रह प्रिंट करेगा दोबारा। फिर वो क्या पेंडिंग रह गया था, वो वापस आएगा यहाँ से, क्या पेंडिंग रह गया था, ये तेरह पेंडिंग प्रिंट होना रह गया था, तो तेरह प्रिंट करेगा। फिर वो यहाँ से आएगा, क्या पेंडिंग रह गया था, ग्यारह पेंडिंग रह गया था, तो वो ग्यारह प्रिंट करेगा। तो ग्यारह तेरह पंद्रह, पंद्रह तेरह ग्यारह, तो ये आंसर आना चाहिए। क्लियर? तो ये बिल्कुल सही आंसर है, बिल्कुल सही। तो ये, ये शानदार क्वेश्चन है, इससे आपको कर लिया तो आपको बहुत कुछ गेन हो जाएगा। आगे बढ़ो, ये देखो ये क्वेश्चन कितना प्यारा है, देखो ये, ये आया हुआ है कैपजेमिनी में, कैपजेमिनी का ही क्वेश्चन है। कह रहा है कि एक सूडो कोड दिया है, read the value N S seven, N की वैल्यू सेवन मान लो, मान लिया। कह रहा है एम की वैल्यू वन है, टी की वैल्यू जीरो, तो मैं सारे वेरिएबल लिख ले रहा हूँ। एम की वैल्यू है वन, टी की वैल्यू है जीरो और एन की वैल्यू है सेवन, ठीक है जी। क्या एम एन से ज्यादा है? एम, एम कितना है वन और एन कितना है सेवन, नहीं ज्यादा नहीं है। तो अगर ज्यादा होता तो नाइन, नाइन में जाते, तो नाइन में जाने की जरूरत ही नहीं है। एल्स में जाएँगे तो टी चेंज हो जाएगा, तो टी हो जाएगा टी प्लस एम, तो टी क्या है जीरो, जीरो प्लस वन कितना हो गया, टी की वैल्यू हो गई वन, और m is equal to m plus one, तो m is equal to m already one था और वन प्लस वन कितना हो गया, ये टू, टू हो गया। क्लियर? अच्छा अब ये हो गया इतना, एल्स पे हो गया। अच्छा अब यहाँ पे नीचे आएगा गो टू लाइन थ्री, फिर वो लाइन थ्री में गया। अब फिर चेक कर रहा है क्या एम एन से ज्यादा है, एम अभी टू है और एन सात है ना, ज्यादा नहीं है। फिर एल्स में आएगा, टी में डालेगा टी प्लस एम, तो टी में डालेगा T plus M, one plus two कितना हो गया, ये हो गया थ्री, एम में डालेगा एम प्लस वन, तो एम की वैल्यू हो गई थ्री। क्लियर? एम की वैल्यू हो गई थ्री, ठीक है। फिर बोल रहा है go to line, line three, फिर वो लाइन थ्री में जाएगा, ये इसको लाइन थ्री पे भेजता जा रहा है। फिर चेक कर रहा है क्या थ्री एन से छोटा है ना, थ्री भी एन से छोटा नहीं है। जब थ्री एन से छोटा नहीं है तो क्या करेगा, एल्स पे आएगा, टी में डालेगा टी प्लस एम, तो टी में डालेगा टी प्लस एम, तो तीन और तीन कितना हो गया, छह हो गया, ठीक है, और एम एक बढ़ गया तो एम की वैल्यू फोर हो गई। फिर वो नीचे कह रहा है जाओ, क्या एम एन से ज्यादा है, एम अभी चार है, एन सात है, नहीं ज्यादा नहीं है, तो फिर वो एल्स पे जाएगा, टी में डालेगा टी प्लस एम, तो छह चार कितना हो गया, दस हो गया, एम की वैल्यू पांच हो गई। क्लियर? फिर ऊपर जाएगा, फिर कंडीशन फॉल्स हो गई, फिर वो नीचे टी को बढ़ा देगा, तो टी की वैल्यू हो गई पंद्रह, एम प्लस और एम की वैल्यू बढ़ गई छह। फिर ऊपर जाएगा, चेक करेगा क्या ज्यादा नहीं, छह एम सात से ज्यादा नहीं है, तो फिर कंडीशन फॉल्स हो गई, तो फिर से वो नीचे आएगा, ये कितना हो गया इक्कीस हो गया एम प्लस एन, और ये कितना हो गया सात। फिर ऊपर जाएगा, सात सात से बड़ा है, नहीं सात सात से बड़ा नहीं है, अभी भी बड़ा नहीं है, तो इक्कीस और सात कितना हो गया अट्ठाईस हो गया, ट्वेंटी एट हो गया, और ये हो गया आठ। फिर ऊपर जाएगा, क्या एम एन से ज्यादा, हाँ अब एम एन से ज्यादा है, तो go to line nine, line nine, अब लाइन नाइन में जाएगा, प्रिंट करेगा टी को, और टी की वैल्यू क्या हो गया अट्ठाईस, तो आंसर कितना आना चाहिए अट्ठाईस।
तो अट्ठाईस आंसर आ गया। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार। अब देखो ये कितना इजी क्वेश्चन है, ये भी कैपजेमिनी का क्वेश्चन है, सारे कैपजेमिनी में ही पूछे हुए क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखो ये क्या है, आई की वैल्यू फाइव, फाइव, जे की value seven, seven, I plus J पांच प्लस सात, बारह, पांच से ज्यादा, हाँ ज्यादा है, कंडीशन हो गई ट्रू, नीचे आएगा। जे में डालो आई प्लस टू, तो आई की वैल्यू कितनी है पांच, और पांच प्लस दो कितना हो गया सात। क्या जे पांच से छोटा है, जे कितना है सात, और सात पांच नहीं, कंडीशन हो गई फॉल्स, फॉल्स हो गया तो एल्स पे जाएगा और प्रिंट करेगा क्या जे, और जे कितना है, जे हमारा सात हो गया था तो सात प्रिंट कर देगा, बस खत्म, और तो कुछ करना ही नहीं, एल्स पे तो जाएगा नहीं, तो आंसर सात आ गया। क्लियर, चलो आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं डीबीएमएस के क्वेश्चन पे, और मैं जल्दी जल्दी से आपको डीबीएमएस के क्वेश्चन करा देता हूं। देखो भैया डीबीएमएस का क्वेश्चन क्या है, डीबीएमएस के क्वेश्चन में क्या करना है आपको, कह रहा है गिवन अ रिलेशनल स्कीमा, एक आपको रिलेशनल स्कीमा दिया हुआ है, कह रहा है using following functional dependency determine the candidate key, आपको कैंडिडेट की निकालनी है। क्लियर, कैसे करेंगे, बहुत आसान होता है। आप सबसे पहले रिलेशनल स्कीमा लिख लो, P Q R S T U, और फंक्शनल डिपेंडेंसी दी है पी क्यू से आर, तो एरो बनाओ पी क्यू से आर, ये बना लिया एरो, ठीक है। फिर क्या है आर से एस, तो ये हो गया आर से एस। फिर क्या हो गया क्यू से पीटी, क्यू से पीटी, क्यू से एक हो गया पी और एक हो गया टी, तो ये हो गया एरो डायग्राम आपका, ये आपने एरो डायग्राम बना लिया, बना लिया। अब देखो ऐसे कौन से एट्रीब्यूट है जहां पे एरो नहीं आ रहा है, पी पे आ रहा है, हाँ पी पे आ रहा है, क्यू पे, क्यू पे एरो, कोई भी एरो नहीं आ रहा, तो एक तो क्यू को कोई डिटरमाइन नहीं कर रहा, आर पे आ रहा, हाँ आर पे आ रहा है, एस पे आ रहा, हाँ एस पे आ रहा है, टी पे एरो आ रहा है, यू पे भी कोई एरो नहीं आ रहा। तो क्यू और यू दो ऐसे भाई हैं जिनको कोई भी डिटरमाइन नहीं कर रहा है। तो क्यू यू को अगर कोई भी डिटरमाइन नहीं कर रहा है तो जो भी मेरी कैंडिडेट की होगी उसमें हंड्रेड परसेंट क्यू यू तो आएगा। मेरी बात समझो, क्यू यू दो ऐसे एट्रीब्यूट हैं, कॉलम हैं, जिनको कोई डिटरमाइन ही नहीं कर रहा है, और की क्या होती है जो हर कॉलम को डिटरमाइन करे। तो क्योंकि क्यू यू को कोई डिटरमाइन नहीं कर रहा है तो क्यू यू तो क्यू की में आएगा ही आएगा, कैंडिडेट की में आएगा, तो क्यू यू तो आएगा ही आएगा। अब क्यू यू का क्लोजर निकालो, क्लोजर कैसे निकालते हैं वो भी सिखा दे रहा हूं आपको। क्यू यू में तो क्यू यू आएगा ही आएगा, तो क्यू यू के क्लोजर में क्यू यू तो आएगा आएगा। अब देखो, अब फिर से की, की पे जाओ, पी क्यू, पी क्यू से आर डिटरमाइन हो रहा है, तो क्या यहाँ पे पी क्यू है ना, यहाँ पे पी क्यू नहीं है, आगे बढ़ जाओ। आर से एस डिटरमाइन हो रहा है, क्या यहाँ पे आर है? नहीं, आर नहीं है। क्यू से पीटी डिटरमाइन हो रहा है, क्या यहाँ पे क्यू है? हाँ है, तो क्यू से पीटी डिटरमाइन हो रहा है तो पीटी लिख लो, तो पीटी लिख लिया, तो ये वाली फंक्शनल डिपेंडेंसी यूज हो गई। फिर से वापस जाओ, पी क्यू से आर डिटरमाइन हो रहा है, क्या पी क्यू है अब? हाँ, पी भी है क्यू भी है, तो अब आर लिख सकते हैं, तो ये भी यूज हो गया। फिर अब ये भी यूज, अब ये बची, आर से एस डिटरमाइन हो रहा, आर है, हाँ हाँ आर है, तो एस से एस एस लिख लो। तो देखो जितने भी हमारे आर के अंदर, जितने भी हमारे रिलेशनल स्कीमा के अंदर एट्रीब्यूट थे, सारे के सारे डिटरमाइन हो गए। तो हंड्रेड परसेंट क्यू यू क्या हो गया, कैंडिडेट की हो गया। हंड्रेड परसेंट क्यू यू क्या हो गया हमारा, कैंडिडेट की हो गया। अब जब क्यू यू कैंडिडेट की हो गया तो क्वेश्चन ये कि और कितने कैंडिडेट की होंगे? तो मेरे भाई एक बात बताओ, अगर क्यू यू, मैंने बताया क्यू यू तो ऐसा वेरिएबल है, ऐसे एट्रीब्यूट है जो की में होने ही चाहिए, तो ये तो मस्ट है और ये खुद अपने आप में कैंडिडेट की है। तो अगर अब हम इसको बढ़ाएँगे, मान लो क्यू यू आर कर दिया, या मान लो क्यू यू एस कर दिया, या मान लो क्यू यू एस टी कर दिया, तो ये सारे के सारे जो तीनों हैं ये क्या है? सुपर सेट है, सुपर सेट है। और सुपर सेट सुपर की तो हो सकता है लेकिन कैंडिडेट की नहीं हो सकता। तो इसका मतलब ओनली एक ही कैंडिडेट की बनेगी, वो क्या बनेगी? क्यू यू। तो आंसर एक आना चाहिए मेरे हिसाब से। यस, आंसर एक आ रहा है, वेरी गुड, आंसर एक आ रहा है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, चलो ये देखो, ये बहुत शानदार क्वेश्चन है। Determine the maximum number of super key in a table having five attribute. एक टेबल है जिसमें पाँच एट्रीब्यूट है, एक दो तीन चार पाँच। तो बताओ कितने सुपर की होंगे? मैं टाइम नहीं लगाऊँगा, जल्दी से बता दे रहा हूँ। फॉर्मूला होता है टू की पावर एन माइनस वन, ये हमेशा याद रखना, where N is number of attribute, number of attribute, where is number of attribute, ठीक है। तो N, N is number of attribute, तो टू की पावर फाइव माइनस वन कितना हो गया? थर्टी टू माइनस वन, तो कितना हो गया? थर्टी वन। तो आंसर थर्टी वन होना चाहिए, याद रखोगे हमेशा। मान लो कह रहा फोर एट्रीब्यूट है तो कितने कीज होंगे? तो टू की पावर फोर माइनस वन, तो टू की पावर फोर कितना होता है? सिक्सटीन, तो पंद्रह, पंद्रह सुपर की होंगे। क्लियर? तो अभी थर्टी वन है, answer is thirty one. Clear? Answer thirty one आ गया। अब देखो ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक रिलेशनल टेबल, एक टेबल है आर वन, एक टेबल है are to, कह रहा है दो टेबल है, be two relations, A is a foreign key, A foreign key है, ए फॉरेन की है। क्लियर? फॉरेन की तो आपको पता है, ये क्या है, ये चाइल्ड टेबल हो गया, चाइल्ड टेबल में फॉरेन की होती है, और <clears throat> ये रेफर कर रही है एक्स को, एक्स प्राइमरी की है, तो ये दिया हुआ आपको, एक्स क्या है, प्राइमरी की है, तो ये कौन सा टेबल हो गया, मास्टर टेबल, ठीक है। कह रहा है of R two, consider for the option. अब कुछ ऑप्शंस दिए हैं, बताओ कौन से सही है। तो आप हमेशा याद रखो, मैं आपको एक चीज बता दे रहा हूँ, ये हमेशा याद रखना, ये अगर मास्टर टेबल है और ये अगर चाइल्ड टेबल है, तो अगर आप मास्टर में वैल्यू, पहली बात चाइल्ड पे आप वैल्यू नहीं डाल सकते अगर मास्टर में वैल्यू नहीं है तो, ठीक है। अगर मास्टर में वैल्यू है, मतलब अगर वन यहाँ पे है तभी आप यहाँ पे वन डाल सकते हैं, अगर यहाँ पे टू है तभी यहाँ पे टू डाल सकते हैं, यहाँ पे आप थ्री नहीं डाल सकते, क्यों? क्योंकि यहाँ पे थ्री नहीं है, इसलिए थ्री आप नहीं डाल सकते। <coughs> पहला कंस्ट्रेंट। तो सबसे पहले क्वेश्चन है क्या इंसर्ट इनटू आर वन, क्या आर वन पे इंसर्ट कर सकते हैं? और आर वन क्या है, चाइल्ड टेबल। तो मैंने बताया आर वन पे इंसर्ट कर नहीं सकते, इसमें आपको सोचना पड़ेगा, यहाँ पे एक दिमाग लगाना पड़ेगा, which of which is the correct option regarding referential integrity. तो आर वन पे आप डायरेक्ट इंसर्ट नहीं कर सकते, आपको सोचना पड़ेगा, तो इसको टिक कर लो भाई, ठीक है। अच्छा दूसरा देखो, ये मैंने बता दिया आपको। दूसरा देखो, अब डिलीट का भी मैं आपको बता दूँ, डिलीट का बता दूँ कि अगर कोई वैल्यू वन, यहाँ पे वन होनी चाहिए, यहाँ पे टू है, यहाँ पे भी टू है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे भी थ्री है, तो कोई भी वैल्यू आप यहाँ से डिलीट नहीं कर सकते। क्यों? अगर आपने यहाँ से डिलीट कर दी तो वो यहाँ पे आ जाएगी, तो फिर वही पहली वाली कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। तो डिलीट के केस में आप पहले चाइल्ड से डिलीट करो, फिर मास्टर से डिलीट। इंसर्ट के केस में पहले मास्टर में इंसर्ट करो, फिर चाइल्ड में करो, ठीक है। तो क्या समझ में आया आपको? <clears throat> आपको क्या समझ में आया कि अगर डिलीट करना है तो पहले चाइल्ड से करो। <clears throat> अब आओ इंसर्ट इनटू are to, क्या are to में इंसर्ट कर सकते हैं? तो are to क्या है? मास्टर है। हाँ, मास्टर में तो बिंदास इंसर्ट करो, कोई दिक्कत नहीं। ये तो ये टिक कर लो, ये ट्रू है, इसको ट्रू मान लो, इसको ट्रू मान लो, इसको ट्रू मान लो, इसको फॉल्स लिख लो, इसको फॉल्स लिख लो। क्लियर? आ गया। Delete from R one, R one से डिलीट कर सकते हैं। आर वन क्या है? चाइल्ड टेबल है। मैंने अभी बताया पहले चाइल्ड से डिलीट करो। हाँ, आर वन से आराम से डिलीट करो, कोई दिक्कत नहीं है, ट्रू है। क्या are to से डिलीट कर सकते हैं? नहीं, मैंने क्या बताया था, मान लो यहाँ पे तीन है, तो अगर आ, मास्टर से आपको डिलीट करना है तो अगर आपने मास्टर से डिलीट कर दिया तो वो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि चाइल्ड में वो वैल्यू आ जाएगी और पहला कंस्ट्रेंट खराब हो जाएगा, इसलिए पहले चाइल्ड से डिलीट करो। तो अगर are to से डिलीट करना, are to क्या है? मास्टर टेबल है, तो मास्टर से डिलीट नहीं कर सकते, तो ये फॉल्स है। तो वन और थ्री जो है ना बड़े दिक्कत वाले, वन और ये, ये सॉरी, ये वन टू, ये थ्री है मेरे ख्याल से, या मैंने गलत कर दिया, ये थ्री है, ये फोर है ना, ये one two three four, option गलत लिख दिया मैंने, ये वन टू थ्री फोर है, ये थ्री है फोर है। क्लियर? तो वन और फोर में दिक्कत आ रहा है, तो option two and three cause violation, option one and two, option four and one cause, तो ये आंसर सही होना चाहिए। फोर और वन ही दिक्कत करेंगे, तो देखा आंसर फोर और वन ही वायलेट करेंगे। This is one two and this is three मेरे बच्चे, और दिस इज फोर। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं, और ये लास्ट क्वेश्चन है, मैं इसको करा दे रहा हूं। <clears throat> बस इसको आपने कर लिया तो आपको बिल्कुल सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो ये लास्ट क्वेश्चन मैं आपको करके दिखाता हूं। देखो ये लास्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ये लास्ट क्वेश्चन कहता है कि भैया, ये लास्ट क्वेश्चन कहता है, कह रहा है एक टेबल आपको दिया है, कह रहा है कि उसमें ये फंक्शनल डिपेंडेंसी दी है, कह रहा है बताओ ये किस नॉर्मल फॉर्म में है। तो देखो सबसे पहले उसकी कैंडिडेट की निकालो, तो क्या दिया हुआ है, P Q R S T U V W X, क्या कहते हैं पी क्यू से आर, तो लिख लो पी क्यू से आर, ठीक है। फिर क्यू एस से टी यू, क्यू एस से टी यू, अभी अभी आपको समझाया ये करना, अभी अभी आपको समझाया, ये लिख लिया। पी एस से V W, P S, P S से कहां जाना आपको वी डब्ल्यू, वी और डब्ल्यू, ये भी लिख लिया आपने। पी से एक्स, पी से एक्स, अब मैंने क्या बताया, वो एट्रीब्यूट देखो जहां पे एरो नहीं आ रहा, पी में एरो नहीं आ रहा, गुड, क्यू में एरो नहीं आ रहा, आर में एरो आ रहा है, एस में एरो नहीं आ रहा, टी में आ रहा है, यू में आ रहा है, वी में आ रहा है, डब्ल्यू में आ रहा है, एक्स में आ रहा है, लेकिन पी में नहीं आ रहा, क्यू में नहीं आ रहा, एस में नहीं आ रहा। तो मैंने क्या बताया था, ये एट्रीब्यूट तो होंगे ही होंगे, ये एट्रीब्यूट तो मस्ट है, ये तो होंगे ही होंगे, इनको तो कोई तोड़ ही नहीं सकता। तो अब चलो क्लोजर निकालो, तो पी क्यू एस के क्लोजर में पी क्यू एस तो आएगा ही आएगा पहले। अब आओ पी क्यू है, हाँ पी क्यू है, तो उससे आर आ जाएगा, तो आर लिख लो।
अब देखो क्यूएस, क्यूएस है, हाँ क्यूएस है, तो टीयू आ जाएगा, तो टी और यू आ गया। पीएस है, पी भी है, एस भी है, हाँ पीएस से वी डब्ल्यू आ जाएगा, तो वी डब्ल्यू भी आ गया। और पी है तो उससे एक्स आ जाएगा, तो पी से एक्स भी आ गया। तो देखो सारे के सारे एट्रीब्यूट आ गए। अगर सारे के सारे एट्रीब्यूट आ गए तो हमारा ये क्या हो गया, कैंडिडेट की। और सिर्फ यही कैंडिडेट की होगी, क्यों? क्योंकि अगर हम इसको अब बढ़ाएँगे तो वो सुपर की होगी, कैंडिडेट की नहीं होगी। तो कैंडिडेट की निकल के आ गई। तो क्या कैंडिडेट के क्या निकली मेरी, पीक्यूएस। तो पीक्यूएस मेरी कैंडिडेट की निकल गई। अब चलो ध्यान से शुरू करते हैं। बीसीएनएफ, बीसीएनएफ की प्रॉपर्टी क्या होती है? बीसीएनएफ कहता है कि अगर एक्स से वाई एक फंक्शनल डिपेंडेंसी है तो ये क्या होना चाहिए, सुपर की होना चाहिए। ये क्या होना चाहिए, सुपर की होना चाहिए। ठीक है, ये वाला एट्रीब्यूट सुपर की होना चाहिए। तो सबसे पहले इसको चेक करते हैं। तो पीक्यू, पीक्यू क्या है, सुपर की है ना? ये हर फंक्शनल डिपेंडेंसी को चेक करेंगे, सबसे पहले इसको चेक करें, क्या पीक्यू सुपर की है ना? पीक्यू तो सुपर की है, क्या कैंडिडेट की तक नहीं है, क्योंकि पीक्यूएस कैंडिडेट की बन रही है और तो पीक्यू तो अधूरी रह गई, तो ये कैंडिडेट की नहीं, तो जब ये कैंडिडेट की नहीं है, सुपर की ही नहीं है, तो सुपर की नहीं है तो ये बीसीएनएफ में नहीं है। अगर ये बीसीएनएफ में नहीं तो बाकी को चेक करके करेंगे, अगर टाइम वेस्ट करें। अगर एक भी फंक्शनल डिपेंडेंसी बीसीएनएफ में नहीं है तो नहीं है, तो बीसीएनएफ में तो नहीं है बस। चलो आगे बढ़ते हैं, थ्री एनएफ चेक करते हैं। थ्री एनएफ क्या कहता है? थ्री एनएफ कहता है कि आपका, देखना ध्यान से, थ्री एनएफ कहता है, थ्री एनएफ, थ्री एनएफ कहता है या तो ये सुपर की हो या ये प्राइम एट्रीब्यूट हो, या ये सुपर की हो या तो ये प्राइम एट्रीब्यूट हो। तो क्या अब इसी, इसी फंक्शन, क्या ये सुपर की है? नहीं, ये तो चेक कर लिया था, लेकिन एक ऑप्शन बचा है, क्या ये प्राइम एट्रीब्यूट है? प्राइम एट्रीब्यूट मतलब की का पार्ट है, की में क्या क्या आ रहा है, पी आ रहा है, क्यू आ रहा है, एस आ रहा है। तो यहाँ पे तो आर है ना, ये पी है ना ये क्यू है ना ये एस है, ना ये पी है ना ये क्यू है ना ये एस है, तो ना ये सुपर की है ना ये प्राइम एट्रीब्यूट है, तो ये वाली फंक्शनल डिपेंडेंसी तो थ्री एनएफ में भी नहीं है। तो जब थ्री एन आगे हम क्या चेक करें, पहले ही नहीं होता तो ये थ्री एनएफ पे भी नहीं है। और टू एनएफ चेक करते हैं, टू एनएफ क्या बोलता है? टू एनएफ बोलता है, टू एनएफ बोलता है अगर एक्स से वाई कोई फंक्शनल डिपेंडेंसी है तो ये जो वाई है ना, ये इसके की के आधे पे, मतलब पार्शियल की पे डिपेंड नहीं करना चाहिए। तो आओ इसी को उठा ले, पी क्यू आर, ये जो आर है ना वो की के आधे पे डिपेंड नहीं करना, आर जो है वो की के हाँ आधे पे डिपेंड कर रहा है, पूरी की क्या है पी क्यू एस, और ये पी क्यू तो यार आधा की का हाफ पे डिपेंड कर रहा है, तो ये नहीं होना चाहिए, तो ये तो टू एन एफ पे भी नहीं है, तो जब टू एन एफ पे नहीं तो बचा क्या, वन एन एफ पे तो होगा ही होगा ना। तो आंसर क्या है, वन एन एफ। तो this was all about, this was all about, uh, the last hour preparation of Capgemini. Thank you so much, please keep watching KUNDRA CLASSES। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।